अभी तक के क्लास में मैं Clone Tool का बेसिक बता चुका था, अभी उसके आगे मैं बताता हूँ। तो इसके लिए हम लोग नेक्स्ट वाली फुटेज पे जाते हैं। यहाँ पे Clone Tool सिंपली हम लोग कैसे यूज करते थे, शिफ्ट से सोर्स लेके ऐसे आगे की तरफ कर लेते थे। उसके बाद जो पेंट करना है, जैसे कि यहाँ से सोर्स लेके मैंने इसको पेंट किया तो इस तरह से ऐसे ये पेंट हो जाएगा। अगर मान लो इसको रिमूव करना है तो मैं कंट्रोल होल्ड करके ऐसे क्लिक करके छोटा कर सकता हूँ ब्रश, और उसके बाद अगर यहाँ पे पेंट करना है तो मैं ऐसे यहाँ से सोर्स लेके इस तरह से पेंट कर दूंगा। नीचे से यहाँ से मान लो अगर पेंट करना है तो यहाँ से ऐसे सोर्स लेके पेंट कर दूंगा। अगर इसको रिमूव करना है तो मान लो मैं बड़ा सा ब्रश करके ऐसे इस तरह इस तरीके से एक बेसिक सा ऐसे पेंट करके रिमूव कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो थोड़ा रिपीटेशन जैसा लग रहा है तो मैं थोड़ा ब्रश छोटा करता हूँ, सिंपली इसको ऐसा करके कुछ पेंट कर देंगे। मान लो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है तो मैं यहाँ ऑपोसिटी कम कर देता हूँ, लाइक ट्वेंटी और समथिंग इस तरह से। अभी एक जैसा नहीं लगेगा, यहाँ पे भी सेम काइंड ऑफ आ रहा था, ठीक है। नीचे में करना है तो मैं इधर से ब्रश लेके इस तरह से रिमूव कर सकता हूँ, ओपेसिटी को कर लेते हैं हंड्रेड इस तरह से। तो ये स्काई पे आप देख रहे हो, जैसे नॉर्मल मैं वन टू करता हूँ इस तरह से स्काई हम लोग रिमूव कर सकते हैं जो भी चाहे। तो ये हमने बेसिक पिछले वाले क्लास में सीख चुके थे। अब हम लोग देखते हैं इसका थोड़ा सा एडवांस। आते हैं नेक्स्ट वाले फुटेज पे। अभी ये वाला फुटेज देख रहे हो ना, एक नॉर्मल सा कार है यहाँ, तो यहाँ पे इसका एक व्हील नहीं है, खिड़की टूटा हुआ है, जो भी है। तो मान लो अगर मेरे को इसका व्हील यहाँ पे ऐसा कुछ बनाना है, मान लो यही व्हील मेरे को यहाँ पे डालना है, तो मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, रीसेट करता हूँ अपना ब्रश। तो रीसेट करने का एक तो है आप शिफ्ट होल्ड करके एक बार क्लिक करोगे तो ये ब्रश रीसेट हो जाएगा। दूसरा क्या है, मान लो ऐसे मेरा है, यहाँ से क्लोन उठा रहा है, ठीक है, रीसेट करना यहाँ पे मैं बस रीसेट का नीचे में जो बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करूंगा इस पर, तो बस ये डायरेक्टली रीसेट हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे let's suppose कि ये वाला जो व्हील दिख रहा है मेरे को, ये सेम व्हील यहाँ पे चाहिए होगा, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, इसको इतना कर लेता हूँ, यहाँ पे बीच में बिल्कुल ले जाके शिफ्ट होल्ड करता हूँ, क्लिक करके, और उसके बाद जहाँ पे मेरे को सेम चीज चाहिए मैं यहाँ पे ऐसा करके दोबारा से क्लिक कर देता हूँ। अभी क्या है, मैं जो भी पेंट करूंगा यहाँ पे वो सेम वहां वाले पोर्शन पे पेंट होगा। जैसे देखो ये सेम व्हील यहाँ पे ऐसे मैंने पेंट कर लिया। अब वन टू करके देखता हूँ, देखो जो एक्स्ट्रा एरिया मैंने पेंट कर दिया है उसको मैं राइट क्लिक करके ऐसे मान लो रिमूव करना चाहता हूँ तो रिमूव करके कुछ भी कर लेता हूँ। मान लो इसको ऐसे रिक्रिएट करना है तो मैं रिक्रिएट कर लूंगा। अभी रिक्रिएट कैसे करेंगे वो मैं बाद में बताता हूँ। तो इस तरह से मैंने व्हील डाल दिया। अब यहाँ पे एक सबसे अलग चीज क्या है कि अगर मेरे को चाहिए कि नहीं, ये जो सेम व्हील है ना मेरे को थोड़ा यहाँ पे बड़ा करके डालना है, मतलब इतना सेम साइज का नहीं चाहिए, थोड़ा बड़ा कैसे करेंगे। अभी ये तो आप देख रहे हो यहाँ से जैसे क्लोन मारूंगा तो इस तरह से ये पेंट हो जाएगा। मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ। अब यहाँ पे नीचे में सेटिंग्स में देखूंगा तो यहाँ पे एक स्केल करके कुछ दिख रहा है, ठीक है। मैं स्केल यहाँ से ऐसे बढ़ा देता हूँ, मान लो वन हंड्रेड था, मैं कर देता हूँ वन थर्टी, और वन थर्टी करके मैं अभी देखो पेंट करता हूँ ना, तो ये कुछ बड़ा तो पेंट हो रहा है लेकिन कहीं और इसका पोजीशन चेंज हो गया, ये प्रॉपर जगह पे नहीं आया। तो यहाँ पे इस तरह से करने में थोड़ा सा इशू होगा, आप पता नहीं कर पाओगे कहाँ पे ये है। तो सिंपली यहाँ पे एक फंदा है, देखो मैंने इसको पूरा रीसेट कर दिया, ठीक है। अब मैं अभी कैप्स लॉक ऑन करूंगा ना, तो यहाँ पे एक देख रहा हूँ, यहाँ पे 50 करके लिखा हुआ और एक ये वाला, इसका नाम क्या है, इनेबल ऑनियन स्किन ओवरले, ये ऑन हो रहा है। जैसे मैं कैप्स लॉक ऑन करता हूँ देखो ये ऑन हो गया, ऑफ करता हूँ ऑफ हो जाएगा, लेकिन हम लोग को व्यूअर में कोई चेंज दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो व्यूअर में चेंज कब दिखा है, ऐसे मान लो मैं यहाँ पे यहाँ से सोर्स लेके यहाँ पे ऐसे ऐसे मेरा ब्रश हो गया। अभी देखो मैं जैसे ही कैप्स लॉक ऑन करता हूँ ना, कुछ अलग तरीके से कुछ दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या है ना कि हमने यहाँ पे frame 9 मतलब कि जो सोर्स लिया है वो frame 9 से लिया है, और यहाँ पे देख लो ऑफसेट इसका चेंज हो गया। तो वही हमारा जो भी सोर्स है फुल frame को 50% ऑपेसिटी कम करके ये हमको शो कर रहा है। मान लो इस ऑपेसिटी को मैं बढ़ा देता हूँ ना, तो अभी देखो मैंने कैप्स लॉक ऑफ किया तो ऐसा दिख रहा है, और ऑन किया तो देखो यहाँ पे ये जहां से भी हम लोग सोर्स उठा रहे हैं वो वाला आ रहा है, ठीक है, इस तरीके से। जैसे अभी इस वाले frame पे ध्यान दो, मेरा सोर्स वाला जो माउस है वो कहाँ पे है, मेरा सोर्स वाला माउस यहाँ पे है, ठीक है, सोर्स वाला जो बॉक्स है, ठीक है, यहाँ पे है। और मैं जैसे ही कैप्स लॉक ऑन करता हूँ अभी देखो वो सेम चीज इस वाले पे आ गया, मतलब कि वहां का जो भी फुटेज है उसको इतना दूर तक मूव करके यहाँ पे लेके आ रहा है ये। तो मैं इसको फिर से 50 कर लेता हूँ। अब यहाँ पे ट्रिक क्या है, मेरे को क्या चाहिए, ये वाला टायर यहाँ पे चाहिए, तो यहाँ पे मेरे को टायर चाहिए, तो मैंने ये अपना जो मेन ब्रश है ना, मैंने इसको बस यहाँ पे रख लिया, ठीक है। कैप्स लॉक मैं ऑन करता हूँ तो इस तरह से ऑनियन स्किन हो गया। अब एरो की से जैसे मैं मूव करूंगा तो इस तरह से मूव होगा धीरे धीरे। अगर मैं शिफ्ट होल्ड करके और एरो की से मूव करूंगा तो ये थोड़ा जल्दी जल्दी मूव होगा। अभी देखो मेरे को थोड़ा थोड़ा दिख रहा है कि वो आगे वाला जो व्हील है वो यहाँ पे ऐसा अलाइन होता हुआ दिख रहा है। अब मैं ऐसा करके मान लो ऐसे अलाइन कर दिया कि अलाइन हो गया। अब हमारे पास मैं कैप्स लॉक ऑफ करता हूँ, अभी देखो मैं पेंट करके देखता हूँ तो देखो वो व्हील यहाँ पे पेंट होता हुआ दिख रहा है, दिखा, मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, दिख रहा है। अब दोबारा से कैप्स लॉक ऑन करूंगा तो देखो वो चीज ऐसा होता हुआ दिखेगा। अब अपने को यहाँ पे चाहिए क्या, अपने को चाहिए कि ये जो है व्हील थोड़ा सा बड़ा स्केल करना है, इसको स्केल अप करना है। तो सिंपली आप क्या कर सकते हो, ऑनियन स्क्रीन में से जाओ, यहाँ पे आपका एक तो व्हील आ गया, ठीक है। अब आपको सिंपली ई प्रेस करना है, जो डब्ल्यू और आर के बीच में रहता है। मैंने ई प्रेस किया, ठीक है, ई प्रेस करोगे उसके बाद अब माउस को क्लिक करके ऐसा करोगे ना तो देखो ये छोटा बड़ा होता हुआ दिख रहा है, लेकिन वही मैं माउस को राइट की तरफ क्लिक करके ले जा रहा हूँ तो ये हॉरिजॉन्टली स्क्यू हो रहा है, और ऊपर की तरफ ले जाऊं वर्टिकली स्क्यू हो रहा है। तो हम लोग को चाहिए बिल्कुल एक जैसा, तो हम लोग शिफ्ट होल्ड कर लेंगे, उसके बाद क्लिक करके ऐसे करेंगे ना तो ये देखो बिल्कुल बराबर वो बड़ा हो रहा है। तो मेरे को थोड़ा बड़ा चाहिए था, मैंने थोड़ा सा इतना बड़ा कर लिया मान लो, ठीक है, इतना इतना बड़ा कर लिया। अब मैं सिंपली दोबारा से कैप्स लॉक ऑन करके ऑफ करके ऐसे देखूंगा कहाँ मेरा व्हील का पोजीशन सही है कि नहीं। ऐसा करके मैंने सेट कर लिया। अब सिंपली मैं इसको पेंट कर दूंगा इस तरीके से।
ऐसे मैंने पेंट कर दिया। अब सिंपली देखो ये वाले टायर से ये वाला टायर थोड़ा बड़ा है, तो देखो स्केल करके मेरा बड़ा हो गया। तो जैसे देखो यहाँ नीचे में घास है, ठीक है, ऊपर में टायर का हम लोग को रेफरेंस मिल रहा है, बट नीचे में घास है और हमको घास रिमूव करके टायर मान लो डालना है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सेम चीज ऐसे रोटेट करके यहाँ पे लेके आ सकते हैं, उसको पेंट कर सकते हैं। लेकिन उसको करेंगे कैसे, तो मान लो यहाँ पे मेरा है, मैंने अपने ब्रश को रीसेट कर लिया, ठीक है, सब कुछ रीसेट हो गया। अब यहाँ पे हम लोग कैसे क्या कर सकते हैं, कैप्स लॉक ऑन करेंगे तो देखो हम लोग को ये दिखेगा वही चीज जो हमारा ओरिजिनल में है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपली क्या कर सकते हैं, यहाँ पर नीचे में रोटेट दिख रहा है, हम लोग कैप्स लॉक ऑन करके ऐसे रोटेट पे जाएंगे तो ये देखो ऐसे हमारा फुटेज रोटेट करता हुआ दिख रहा है। लेकिन हम लोग का फुटेज जो है वो मिडिल से रोटेट हो रहा है, बिल्कुल यहाँ से। तो हम लोग को ऐसा नहीं चाहिए, तो हम लोग रीसेट कर लेते हैं फिर से। तो हम लोग को चाहिए कि बीच से रोटेट हो, ठीक है। तो मैंने कैप्स लॉक ऑन किया तो देखो ये सब ऑन हो गया। अब रोटेट करने के लिए हम लोग का शॉर्टकट क्या होता है, डब्लू होता है। जैसे मैं डब्लू प्रेस करूंगा ना तो ये देखो यहाँ पे बन गया हम लोग का एंकर। अभी मैं इसको ऐसा करके ऐसा रोटेट करूंगा, देखो बिल्कुल वहां से रोटेट हो रहा है। मैं बिल्कुल ही इसको उल्टा कर दे रहा हूँ, देखो बिल्कुल ही मैं इसको उल्टा कर दिया। अब देखो उस तरीके से वो उल्टा हो गया। अब देखो मैं ब्रश को इधर लेके जा रहा हूँ तो इधर से क्लोन उठा रहा है, ऐसे ऑटोमेटिक उठा रहा है। अभी देखो मैं चाहूँ तो इस तरीके से ऐसा पेंट कर सकता हूँ, लेकिन ये थोड़ा सा मैच नहीं हो रहा है, तो मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, कैप्स लॉक करके थोड़ा सा इसका मूवमेंट एरो की से थोड़ा देख लेता हूँ। देखो अभी थोड़ा और जाएगा इधर, तो इसको हम लोग हंड्रेड करके भी चेक कर सकते हैं। देखो इसको मैं अब हंड्रेड कर लेता हूँ। अभी देखो थोड़ा ये लेफ्ट जाएगा, तो मैंने थोड़ा इसको लेफ्ट लेके गया ऐसे। अभी देखो ये हमारा टायर पूरा कंप्लीट बन गया इस तरीके से। तो इस तरीके से हम लोग रोटेट कर सकते हैं इस चीज को। अभी यहाँ पे थोड़ा ये और लग रहा है तो इसको हम लोग अच्छे से भी बना सकते थे। सिंपली Clone Tool मैंने लिया, ठीक है, मैंने ऑन किया कैप्स लॉक। इसको देखो कैप्स लॉक ये डिफॉल्ट 50 रहता है, मैंने 50 कर दिया। अभी कैप्स लॉक ऑन करूंगा तो कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन कैप्स लॉक ऑन है। जैसे ही मैं एरो की से अप और डाउन करूंगा ना, ये देखो आपको सेम चीज नीचे जाता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो वो हम लोग ऐसे सेम चीज ऐसे नीचे लेके आ गए ऐसे। अब इसका आप कैप्स लॉक ऑन किए तो ऐसे ऑन ऑफ कर रहे हैं तो देखो ऐसे दिख रहा है। अब जो भी यहाँ दिख रहा है ना वो मतलब यहाँ पर अगर हम लोग पेंट करेंगे तो ऐसे पेंट हो जाएगा। तो सेम चीज देख लो, इसको अब हंड्रेड कर लेते हैं। तो अब देखो यहाँ ये हमारा ओरिजिनल है, यहाँ पे एक ऐनक है, लेकिन हम लोग जैसे ही कैप्स लॉक ऑन करते हैं तो ये हमारा वो वाला फुटेज जो हमने मूव किया वो दिख रहा है। तो अभी मेरे को ऐनक रिमूव करना है मान लो, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे ऐसे माउस को एक बार रख के एक बार ऐसे देख सकता हूँ, बार बार ऑन ऑफ करके। तो देखो वो हमारा थोड़ा नीचे की तरफ जा रहा है, तो हम लोग इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे। अभी देखो थोड़ा और नीचे जा रहा है, पूरा मूवमेंट सेट कर सकते हैं। अभी थोड़ा और नीचे जा रहा है, ऐसे। अब ये तो हो गया, लेकिन थोड़ा सा रोटेट हो रहा है, तो रोटेट हम लोग यहाँ पे अब चेक करेंगे। यहाँ से रोटेट ऐसे करना है, डब्लू हमने प्रेस किया, लेफ्ट की तरफ करेंगे तो लेफ्ट की तरफ रोटेट हो रहा है, देखो ऐसे लेफ्ट की तरफ रोटेट हो रहा है। राइट की वाला एरो की करेंगे तो राइट की तरफ रोटेट होगा। तो सिंपली हम लोग को अभी क्या करना है, लेफ्ट की तरफ रोटेट करना है। ये ओरिजिनल हमारा नीचे की तरफ जा रहा है तो थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। अभी देखो पूरा मैच हो गया। मैं तो ब्रश थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। अभी देखो यहाँ पे मैं पेंट करूंगा ना तो सेम जो उस वाले में दिख रहा था वो मैच हो जाएगा। यहाँ पे कलर का थोड़ा डिफरेंस है तो वो कैसे मैच करेंगे वो आगे बताएंगे, बट यहाँ पे ऐसे देख सकते हो। तो इस तरह से भी रिमूव कर सकते हैं। मान लो ये पूरा शटर जो है हमारा, ये बाइक रिमूव करना है और ये वाले शटर से हम लोग को चाहिए रेफरेंस, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली ये सेम शटर का पूरा, मान लो इसको 50 कर देता हूँ, ये सेम शटर को उठा के यहाँ पे लेके आ सकते हैं। मैंने रीसेट किया, कैप्स लॉक ऑन किया और ये सब कुछ रीसेट कर दिया, ठीक है। कैप्स लॉक ऑन किया, अभी देखो ऑन है, ये 50 हो गया तो, और लेफ्ट की तरफ मूव करूंगा तो देखो मूव हो रहा है। अब वो वाला पूरा शटर मैं ना यहाँ पे ऐसा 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 लेके आ जाता हूँ, ठीक है। एरो की से मैं यहाँ पे लेके आ गया, थोड़ा ऊपर जा रहा है, ऊपर लेके आ गया, तो देखो ये तो मैच हो गया। अब देखो और देखो पूरा तो ये तो मैच हो गया, ये मैं इसको 100 करता हूँ। इस वाले जगह पे ऐसे ये शटर तो आ जा रहा है, लेकिन देखो ऊपर में थोड़ा रोटेट होगा, यहाँ थोड़ा नीचे में रोटेट होगा। तो हम क्या कर सकते हैं, सिंपली यहाँ पर डब्लू में प्रेस कर लेता हूँ, डब्लू जैसे ही प्रेस किया ऐसा आ गया, दोबारा से डब्लू प्रेस कर करके ऐसे चेक कर सकता हूँ। ऊपर ऊपर में ध्यान देंगे, यहाँ पे ऊपर में ये वाला पोर्शन ऊपर में ध्यान दे सकते हैं, थोड़ा रोटेट हो रहा है तो मैं रोटेट कर देता हूँ। अभी देखो लगभग मेरा इस तरह से सेट हो गया। अब यहाँ और प्रॉब्लम क्या है कि ये जो शटर है ये थोड़ा यहाँ तक आएगा, तो हम लोग को इस स्केल भी करना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे आके ई प्रेस करते हैं। अभी ई प्रेस किया ना, और इसको कर लेता हूँ मैं 50 वापस से। ई प्रेस किया, अभी हम लोग ले ऐसे क्लिक करके लेफ्ट की तरफ ले जा रहे हैं, देखो छोटा हो रहा है, क्लिक करके राइट की तरफ ले जा रहे हैं तो ये हो रहा है हम लोग का थोड़ा बड़ा हो रहा है। तो हम लोग इसको यहाँ तक जहाँ तक था वैसे सेट कर ले रहे हैं, तो वो सेट हो गया इस तरीके से। तो ऐसे सेट हो गया। अब हम लोग सिंपली हम लोग क्या कर सकते हैं, ये पूरा पूरा अच्छे तरीके से सेट करके ऐसा पूरा पेंट कर सकते हैं, ऐसे पूरा इस तरीके से।
तो हम लोग का जो ये हाइट का जो लेंथ है वो सब कुछ सेट करके वो करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल मैं ऐसा बस दिखाने के लिए कर रहा हूँ, इसलिए फिलहाल इतना देख लो आप। इस तरीके से ये सेम जो नीचे का पोर्शन है यहाँ पे ऐसे हम लोग डाल सकते हैं। एक बेसिक सा नॉर्मल सा क्लीन प्लेट बनाने के लिए कर सकते हैं। देखो ये ये बाइक का ये यहाँ पे आ रहा है, तो इसको कंट्रोल जेड कर लेता हूँ मैं यहाँ से इस तरीके से, एक बेसिक सा ऐसा बन गया। ठीक है, ये कलर भी हम लोग सेट कर सकते हैं प्रॉपर, वो बाद में देखेंगे। तो एक तो ये हो गया। तो हम लोग, मैंने क्या बताया, एक W जो की है उससे रोटेट होता है और E जो है उससे स्केल होता है। तो मेनली ये दोनों काम आएगा। और Q का जो है वो फिलहाल हम लोग एरो की से कर लेते हैं, Q का काम नहीं है, तो W और E ध्यान रखना। अब ये हर फुटेज में आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे देखो मैंने सेट किया, ठीक है, रीसेट किया, यहाँ से मैंने Clone Tool ले लिया, कैप्स, कैप्स लॉक लिया, इसको डिफॉल्ट कर लिया, कैप्स लॉक लिया, ठीक है। और जैसे ही एरो की मैं प्रेस करूंगा ये देखो मूव होते हुआ दिख रहा है। तो ये जहाँ पे खाली है ना पोर्शन, वो खाली पोर्शन में जहाँ पे लिखा हुआ है वहां पे लेकर चला आया। अब देखो इसको हंड्रेड, यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं खाली पोर्शन यहाँ पर मूव करके लेके आ गया। अब सिंपली मैं इसको पेंट कर सकता हूँ इस तरीके से। कलर का थोड़ा चेंजेस आ रहा है, वो कलर मैं बताऊंगा कैसे मैच कराते हैं। तो इस तरीके से ऐसे पेंट कर लिया। वैसे ही अभी और मान लो इसको मैंने डिलीट कर देता हूँ, डिलीट करेंट फ्रेम, ठीक है। वैसे ही हम मैंने फिर से सिंपल वो किया, रीसेट, कैप्स लॉक ऑन किया तो कैप्स लॉक ऑन हो गया। देखो ये फिफ्टी कर देता हूँ, कैप्स लॉक ऑन हो गया। कैप्स लॉक ऑन होने के बाद जैसे ही आप W जहां पे भी ये माउस ले जाकर W press करोगे वहां पे ये रोटेट का वो आ जाएगा। और वहां के थ्रू आप रोटेट कर सकते हो। मान लो मैं इतना रोटेट कर देता हूँ ऐसे ऐसे, अब वापस से कैप्स लॉक ऑफ कर देता हूँ। अब देखो मैं पेंट करूंगा ना तो देखो इस तरीके से वो चीज यहाँ पे मैं पेंट कर सकता हूँ। यहाँ अगर मैं पेंट करूंगा, मान लो ये देखो मेरा कर्सर कहाँ जा रहा है, यहाँ पे जा रहा है, आ, यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे इस तरीके से वो आ जाएगा। ठीक है, इसको मैं अभी डिलीट करता हूँ, डिलीट करेंट फ्रेम, यस। अब फिर से हम लोग रीसेट करते हैं। अब मैं कैप्स लॉक ऑन किया, ठीक है, यहाँ पे अभी ई प्रेस कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे ले जाके ई प्रेस किया तो इस तरीके से आ गया। अभी देखो मैं ऐसा करूंगा तो ये स्केल होगा, ऐसा करूंगा तो ये ऐसा स्केल होगा। मैं अभी ऐसा करके उसके बाद वापस से कैप्स लॉक ऑफ कर दिया। अभी मैं अगर पेंट करूंगा तो देखो किस तरीके से पेंट होगा, वही चीज स्केल कर रहा है। जैसे कि हम लोग देख लो इस वाले फ्रेम पे, ठीक है, इस वाले फ्रेम पे, यानी ये फ्रेम नंबर है हमारा फोर, ठीक है, यहाँ पे भी हमारा फ्रेम नंबर फोर दिख रहा है। मतलब इस Clone Tool में जैसे हम सेलेक्ट करते हैं, जो भी हम लोग ऐसे सोर्स लेके पेंट करते हैं ना, जो भी हम लोग ऐसे सोर्स लेके पेंट कर रहे हैं वो यहाँ पे जो भी frame नंबर रहेगा वहीं से लेगा। मतलब अगर ये frame नंबर फोर है तो ये frame नंबर फोर से ही हम सोर्स लेके पेंट कर रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग इसको ये कम कर देते हैं, मान लो यहाँ पे मैंने कम कर दिया, अब ये frame नंबर थ्री से सोर्स लेगा। अभी देखो मैं पेंट करूंगा तो क्या आएगा, देख रहे हो, ये frame नंबर थ्री पे हमारा ये वाला फुटेज था ना, उसका सोर्स ये उठा रहा है इस तरीके से। अगर मैं फाइव कर लेता हूँ, इसको रीसेट कर देता हूँ, उसके बाद फाइव कर देता हूँ, तो हमारे जो नेक्स्ट वाले frame पे जो फुटेज था ना वो वाला पोर्शन ये पेंट करेगा। अभी देखो ये हमारा frame नंबर फाइव पे था। तो हम लोग जब सीक्वेंस पेंट करते हैं तो ऐसे ही करते हैं। मान लो कोई चीज यहाँ पे इस frame पे दिख रहा है, पीछे वाले frame पे नहीं था, तो पीछे वाला जहाँ पे नहीं था वहां से सोर्स लेके इस पे पेंट कर देते हैं उस तरीके से। तो इस तरीके से काम करता है। तो ये एक बेसिक सा कैसे समझाने के लिए मैं बस दिखा रहा था कि कैसे एक काम करता है। मैंने बोला था कि यहाँ पे कुछ कलर और डिटेल ये जो है ये सब क्या काम करता है वो मैं बताऊंगा बाद में। तो ये सब अभी क्या होने वाला है ध्यान से देखते रहना, मस्त चीज है, बहुत काम का चीज है। तो सबसे पहले ना हम लोग कलर टूल से स्टार्ट करते हैं। कलर टूल हम लोग लिए थे, तो कलर टूल सिंपली कैसे काम करता था, कोई भी कलर लो, मान लो ये कलर मैंने लिया है, राइट क्लिक करके यहाँ पे ऐसे पोत दिया तो ये उस कलर का पेंट कर देगा, बट वो काफी फ्लैट होगा, ठीक है। तो ये पूरा फ्लैट पेंट कर दिया, तो अपने को तो फ्लैट चाहिए नहीं, तो हम लोग इसको कर देते हैं डिलीट दोबारा से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके रिमूव नहीं कर सकता क्योंकि राइट क्लिक से इसमें कलर सैंपल टूल होता है। तो देखो हम लोग जब भी नॉर्मली कोई भी टूल लेके काम कर रहे हैं ना तो ये हमेशा नॉर्मल में रह रहा है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, मान लो ये नॉर्मल नहीं है, कलर में है, ये नॉर्मल सब कलर में, ये ब्लू हाईलाइट हो गया कलर। अभी देखो तो अब वो कलर में हो गया। अब मैं यहाँ से कलर सैंपल ले रहा हूँ तो ठीक, ठीक है, उसके बाद पेंट कर रहा हूँ, क्या हो रहा है, टेक्सचर जो हमारा है ना, टेक्सचर पे ये बिल्कुल भी चेंज नहीं ला रहा है, ठीक है। ये देखो फ्लैट नहीं हो रहा है, टेक्सचर हमारा सेम का रह जा रहा है बट कलर चेंज हो जा रहा है। जैसे कि मान लो ये हमारा रेड करके कुछ आ, पत्थर है, ठीक है, तो मैं इसको रेड नहीं दिखाना चाहता, तो मैं यहाँ से ये सेलेक्ट कर लेता हूँ कलर, हमारा ये वाला कलर सेलेक्ट कर लिया हमने, और सिंपली यहाँ पे हम लोग अगर ऐसा पेंट करेंगे तो ध्यान से देखना टेक्सचर सेम का सेम रह जा रहा है बट अपना कलर चेंज हो जा रहा है। यहाँ से मैं एक्स्ट्रा कर देता हूँ और जो एक्स्ट्रा अपना हो गया था उसको रिमूव कर देंगे। इरेजर टूल हमने लिया तो इरेजर टूल कभी भी कलर में काम नहीं करेगा, जैसे नॉर्मल पे आओगे वो काम करने लगेगा। तो जो एक्स्ट्रा पार्ट हो गया मैं उसको रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखो मैं वन टू कर रहा हूँ तो देखो जो टेक्सचर जो हमारा था वो रह गया बट कलर चेंज हो गया। तो हम लोग अभी यूज कर रहे थे कलर टूल, तो यही कलर में जैसे ही इसको चेंज कर दोगे ना तो वो सिर्फ कलर पे काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कलर हो गया। अब यही सेम चीज ना मैं अगर डिटेल पे कर देता हूँ तो ये अपना जो कलर टूल है ये डिटेल्स पे काम नहीं करेगा। ये आप सिर्फ नॉर्मल में और कलर में यूज कर सकते हो ये अपना कलर टूल।
ठीक है, तो ये नॉर्मल सिंपली क्या कर सकते हो, नॉर्मल में कोई फ्लैट चीज है तो वहां पे कर सकते हो, और कलर में तब करना जैसे कोई किसी चीज पे टेक्सचर है और उसका कलर चेंज करना हो आपको, तब आप यूज कर सकते हो। जैसे कि ये हमारा टेक्सचर है इस पे, ठीक है, मैंने मेरे को इसको किसी और कलर का चेंज करना है, मान लो ये वाला कलर को, ये मैंने कलर यहाँ से सैंपल कर लिया, तो यहाँ पे मैं पेंट करूंगा तो पत्थर जैसा ही लगेगा, बट कलर हो जाएगा चेंज। अगर मैं ग्रीन सेलेक्ट कर लेता हूँ तो सेम इसको ग्रीन कर सकते हैं, देख रहे हो टेक्सचर वही रह जाएगा। ये पत्थर हमको अब ग्रीन करना है, ये हमने लिया, इस तरह से ग्रीन पत्थर हो गया। तो ये सिर्फ कलर यहाँ पे पेंट कर रहा है। तो ठीक है, ये कई बार बहुत काम का चीज होता है। अब हम लोग इसके बाद क्या डिस्कस किया था हमने, ड्रैग टूल। ड्रैग टूल भी सेम वैसे ही आप काम कर सकते हो। अगर नॉर्मल में आप यूज करते हो तो नॉर्मल में ऐसे अगर ड्रैग करोगे कोई चीज तो इस तरह से ड्रैग हो जाएगा और वो काफी ब्लरी हो जाएगा। अभी इसको डिलीट करते हैं, सेम देखते हैं कलर में करने पे क्या होता है। मैंने इसको किया कलर में, अब यहाँ पे देखो ये ड्रैग तो होगा बट टेक्सचर वही रह जा रहा है। देखो जो कलर मेरे को ड्रैग करना है ना वो सिर्फ कलर में ड्रैग कर पा रहा हूँ। यहाँ से कलर में ये वाला कलर लेकर ड्रैग कर रहा हूँ तो इधर हो जा रहा है। अगर मैं मान लो ग्रीन कलर है, मैं ग्रीन कलर ऐसे के लेकर ड्रैग कर रहा हूँ ना तो ये देखो ये ड्रैग इसको ग्रीन करते रहा है, लेकिन टेक्सचर हमारा रह जा रहा है सेम। तो ये सिर्फ कलर पे काम कर रहा है। लेकिन इसमें थोड़ा बहुत ये ध्यान रखना, कई बार थोड़ा सा आर्टिफैक्ट आता है जैसे कि इसके एज पे आ रहा है तो ऐसा सीन है। तो ये देखो इसको मैं रेड कलर करके ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ ना तो ये देखो रेड ऐसे ड्रैग हो जाए। तो कई बार आप कुछ चीज का रिफ्लेक्शन अगर आपको बनाना है या फिर कई बार कहीं पे जा डार्क हो गया है तो आसपास के कलर से आपको मैच कराना है वो टेक्सचर को, तो वो ऐसे खींच के आप कर सकते हो आप। तो इस तरह से ड्रैग टूल का काम करेगा। कलर टूल में क्या था, हम लोग कोई भी पिक करके डायरेक्ट पोर देते थे। इसमें क्या है, अगल बगल से हम लोग ड्रैग कर सकते हैं उस कलर को, ठीक है। डिटेल में अब आते हैं। अब डिटेल में यहाँ पे क्या होता है, मैं फिलहाल सबको डिलीट कर देता हूँ, करंट फ्रेम डिलीट। अब सेम चीज यहाँ पे करके देखते हैं डिटेल में, तो यहाँ पे देख रहे हो डिटेल में अपना ये कुछ काम नहीं कर रहा है। तो अपना जो ड्रैग टूल है ना वो सिर्फ नॉर्मल और कलर पे अच्छे से काम करेगा। तो क्या ध्यान रखना है, ड्रैग टूल और कलर टूल ये दोनों नॉर्मल और कलर पे आप यूज कर सकते हो। Clone Tool नॉर्मली क्या करते थे, सैंपल लेके जहां भी पेंट करना है पेंट कर देते थे, तो इस तरह से पेंट कर देते थे, वही सेम चीज वहां पे दिख जाता था। जैसे अगर मान लो इसको रिमूव करना है, इस तरीके से मैंने किया, ऐसा पेंट कर दिया, ये पूरा रिमूव हो गया, खत्म, टाटा बाय बाय। हाँ तो खत्म हो गया इस तरीके से। मैं फिलहाल इसको करता हूँ करंट फ्रेम डिलीट। अब वही हम लोग कलर पे आते हैं, तो कलर पे आएंगे, उसके बाद अगर मान लो हम यहाँ का सैंपल लेंगे, यहाँ पे ऐसे डालेंगे तो देखो ये भी वही कर रहा है, लेकिन ये जहां जहां पे जाएगा ना वहां का कलर के साथ साथ थोड़ा थोड़ा क्लोन भी उठाएगा। कलर तो डालेगा ही, पुराना डिटेल भी रखेगा और जो नया वाला जगह है ना वहां का भी कलर के साथ थोड़ा थोड़ा डिटेल उठा लेगा। तो देखो यहाँ पत्थर का कलर था तो पत्थर का कलर डाल दिया इस तरीके से। तो ये एक ऐसा कोई यूज का तो मेरे को लगता नहीं है, बट ठीक है, इस तरीके से यूज कर सकते हो आप।
हम्म इस तरीके से अगर यहाँ का मेरे को डालना है तो थोड़ा बहुत तो यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप कलर यूज कर सकते हो। और सेम अगर मैं इसको करता हूँ डिलीट, यहाँ पे आता है डिटेल्स में, ये मस्त डिटेल में बहुत अच्छा काम करता है। अब ऐसा मान लो कि जैसे हम लोगों ने कोई क्लीन प्लेट बनाया है, वहां पे डिटेल थोड़ा कम है, ठीक है, तो अपने को वहां पे डिटेल चाहिए। ऐसा मान लो जैसे ये वाले पोर्शन पे डिटेल कम है, मेरे को ऐसा डिटेल यहाँ पे चाहिए, तो मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पर डिटेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखो ब्रश मेरा अभी हंड्रेड पे है, तो मैं अगर पेंट करूंगा तो बहुत हार्ड डिटेल आ रहा है। देख लो सेम टू सेम डिटेल यहाँ पे डाल दे रहा है, लेकिन उसका टेक्सचर जो है वो मेंटेन रखेगा। जैसे देखो यहाँ पे सिर्फ डिटेल डाल रहा है, लेकिन colour same to same maintain रख रहा है। देख रहे हो, अगर मैं घास का डिटेल यहाँ डाल रहा हूँ ना, तो घास का वो बस डिटेल डाल रहा है, लेकिन उसका जो कलर है वो सेम रहने दे रहा है। तो ये बहुत सही चीज है, आप कलर को बिना चेंज किए हुए आप डिटेल थोड़ा बहुत ऐड कर सकते हो। तो मान लो ये शटर ऐसा ऐसा कलर है, ठीक है, तो मैं यहाँ का डिटेल ना इस पर देना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली ये सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, यहाँ से डिटेल मेरे को चाहिए, मैंने यहाँ से डिटेल लिया, यहाँ से डिटेल पे सेलेक्ट किया। अभी ध्यान से देखो, देख रहे हो सेम कलर मेंटेन करके ये बस उसका डिटेल दे दे रहा है इसमें। तो ये बहुत सही काम करेगा, कई बार बहुत अच्छा जरूरत पड़ सकता है। ये देखो ये जो लटका फटका है ना, उसका भी सेम वो सेम कलर में डिटेल, बस उसके ऊपर डिटेल डालता जा रहा है। तो कोई चीजें जो होती है ना हम लोग न्यूक में भी नहीं कर पाते, जो कि सिलॉट में कर लेते हैं। ये बहुत सही चीज है। ये देखो बाइक के ऊपर भी डिटेल इसने डाल दिया, कितना सही चीज लग रहा है। अभी यह देखो, ये मैं डिटेल यहाँ पे ऐसे डाल देता हूँ, ये देखो, तो ये मस्त चीज है, यूज कर सकते हो। हाँ, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, हमने राइट क्लिक करके कोई चीज को रिमूव कर सकते थे अभी इससे पहले, ठीक है। यहाँ पे मान लो ये अभी हम अभी राइट क्लिक कर, कर रिमूव कर रहे हैं ना, तो देखो कुछ एरर आ जा रहा है। तो राइट क्लिक कर रिमूव तब होगा जब ये नॉर्मल में रहेगा। मान लो कलर में भी आते हैं ना, तो देखो ये काम नहीं कर रहा है, लेकिन जैसे नॉर्मल में आकर राइट क्लिक कर रिमूव कर रहे हैं, मस्त रिमूव हो रहा है। ये देखो, तो ये ध्यान रखना। अभी मैं डिटेल में आता हूँ, ठीक है, यहाँ से डिटेल लेके मैं इस पर डालना चाह रहा हूँ। ये देखो क्या मस्त लुक आ रहा है। ये चाबी का मैं ऐसे ही कुछ लुक दे देता हूँ, जैसे फिर इस पर डिटेल डाल दे रहा है। दो तीन चीजें और है इसमें अपना Clone Tool में जो कि मैं बता सकता हूँ। आ, तो चलिए बता ही देते हैं वो चीजें। हमने ये वाला फुटेज देखा था, ठीक है, मैं इसको कर देता हूँ रिमूव, ठीक है। अब यहाँ पे दो चीजें आपको दिख रही होंगी नीचे, इंटरैक्टिव और रीजन। ये भी बहुत काम का चीज है। मान लो मेरे को ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला व्हील, ये व्हील मेरे को यहाँ पे चाहिए। मैं सिंपली क्या करता हूँ, रीजन सेलेक्ट करता हूँ, उसको सेलेक्ट कर देता हूँ, ये वाला पोर्शन मेरे को चाहिए। अब जनरली अपन सिंपली क्या करते हैं, रीजन जैसे ही हो गया रीजन सेलेक्ट, अब रीजन को छोड़ दो और इंटरेक्टिव को सेलेक्ट कर लो। इंटरेक्टिव को जैसे सेलेक्ट करोगे देखो इस तरह से वो जैसे हम लोग कैप्स लॉक में ऑनियन ऑन करते थे ना, वैसे ही दिख रहा है। अब सिंपली आप इसको ड्रैग करके जहां रखना चाहते हो वहां पर रख सकते हो। मान लो मेरे को यहाँ से उठा के यहाँ पर रखना है, यहाँ पर मैंने ऐसा रख दिया। सिर्फ रख भी नहीं सकते हो, यहाँ से आप अपने हिसाब से ऐसा करके ऐसा करके बड़ा छोटा जैसे ही करना चाहते हो वैसे एडजस्ट कर सकते हो। देखो मैंने ऐसा एडजस्ट कर लिया। एडजस्ट कर लेने के बाद सिंपली आपको इंटरेक्टिव ऑफ कर देना है। अभी जो किया था उसको पेंट कर लो, वेरी सिंपल। तो ये सब हम लोग सीक्वेंस पेंट करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो फिलहाल इसको रहने देते हैं। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, ये हमेशा आउटपुट करके रखना, तब मस्त काम करेगा।